दोस्तों कई बार होता ही है कि हम ये 5-6 आईडी बना लेते हैं फेसबुक का और उसका हम उपयोग नहीं कर पाते हैं, और उपयोग नहीं कर पाते हैं तो हम उसे रिमूव करते हैं, तो फाइनली रिमूव कर देते हैं, लेकिन वह परमानेंटली डिलीट नहीं होता है। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अपने फेसबुक अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अपने फेसबुक आईडी को परमानेंटली डिलीट या डीएक्टिवेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फेसबुक में लॉगिन हो जाने हैं। लॉगिन हो जाने पर यहाँ 3 डॉट पे क्लिक कर देना है मेनू ऑप्शन पे। उसके बाद यहाँ स्क्रॉल करके यहाँ सेटिंग्स पे क्लिक करना है। फिर यहाँ सेटिंग्स एंड प्राइवेसी के नीचे है सेटिंग्स, आपको इस सेटिंग्स पे चले जाना है और सेटिंग्स को इस तरह स्क्रॉल करेंगे आप तो आपको यहाँ से अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल देखने को मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अकाउंट एंड ओनरशिप पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपको देखिए यहाँ से सेकेंड नंबर ऑप्शन पे आ रहा है डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपको डीएक्टिवेट करना है तो डीएक्टिवेट पे क्लिक कर देंगे। डिलीट करना है तो नीचे डिलीट वाले पर करके यहाँ से कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन पे क्लिक कर देना है। यदि आप चाहते हैं इसमें का सब चीज़ डिलीट हो जाए या इसके पहले आप इस सब का ले सकते हैं बैकअप, तो आप सब सेव कर लीजिए एक फाइल में। यदि नहीं चाहते हैं तो यहाँ कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन पे क्लिक कर देना है। अब आप देखिए यहाँ से डिलीट हो जाएगा तो आपका मैसेंजर भी डीएक्टिवेट हो जाएगा, आपका जितना भी पोस्ट है सब चीज़ भी डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ से डिलीट अकाउंट पे क्लिक करना है। जैसे ही डिलीट अकाउंट पे क्लिक करेंगे आपको अपना पासवर्ड एंटर करना होगा, तो अपना पासवर्ड एंटर करके फिर आपको तो यहाँ पे देखिए जैसे ही आपने डिलीट पे क्लिक किया तो आपके सामने एक कन्फर्मेशन मैसेज आ गया कि कंफर्म परमानेंट अकाउंट डिलीशन। तो आप ये सब पढ़ सकते हैं। 30 दिन के लिए आप इसे फिर से रीएक्टिवेट कर सकते हैं, यानी कि 30 दिन के बाद आप चाहें तो फिर से आप अपना अकाउंट वापस ले सकते हैं। यदि नहीं चाहते हैं ऐसा तो यहाँ डिलीट अकाउंट पे क्लिक कर देंगे। डिलीट अकाउंट पे क्लिक जैसे ही कर देंगे तो आपके सामने एक मैसेज आएगा पॉपअप, आपको पासवर्ड वासवर्ड डालने का, तो आप डालकर अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड लॉगिन कर लेंगे। तो चलिए हम अपना लॉगिन कर लेते हैं। आईडी डालने के बाद आपको यहाँ लॉगिन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देखिए यहाँ से कंटिन्यू फिर से आ चुका है। यदि आप नहीं चाहते हैं ऐसा रिकवर करना चाहते हैं तो 30 दिन में रिकवर कर सकते हैं। यदि नहीं तो आप यहाँ लॉग आउट करके आप अपने फेसबुक से बाहर निकल सकते हैं। इसी प्रकार से आप अपना अकाउंट डिलीट, आप देखिए आप फिर से फेसबुक को ओपन करेंगे तो वह अकाउंट हमारा डिलीट हो चुका है। इसी प्रकार से आप किसी भी फेसबुक अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। I hope कि वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए एंड करते हैं।